Hello students, welcome again to learn with dritiman. आज हम करने वाले हैं अधिगम के सिद्धांत के अंतर्गत क्लार्क एल हल का पुनर्बलन सिद्धांत, Reinforcement Theory इंपॉर्टेंट है। इससे पहले हमने बहुत सारी थ्योरी जो है वो हमने देखी, बिल्कुल एनसीईआरटी और आरबीएसई इनके द्वारा नोट्स जो हैं वो मैंने बनाए हैं और ये आपके एग्जाम के ओरिएंटेड हैं, एक भी प्रश्न यहाँ से बाहर नहीं होगा। तो इनकी जो थ्योरी है इसका नाम हम कैसे याद रखेंगे एग्जाम टाइम में, क्योंकि बहुत सारी थ्योरी हो जाती है तो हम भूल जाते हैं। तो ट्रिक है हल से बल मिल लगता है, हल से बल लगता है। तो हल से है क्लार्क एल हल और इनकी थ्योरी का नाम है पुनर्बलन, तो हल से बल लगता है। हल यूएसए के निवासी थे। हल जो थे वो एक व्यवहारवादी हैं और यह भी यूएसए के निवासी हैं। इनकी बुक का नाम है प्रिंसिपल ऑफ बिहेवियर, जो कि इन्होंने 1943 में लिखी थी, और दूसरी बुक का नाम है अ बिहेवियर सिस्टम, यह उन्होंने 1952 में लिखी थी। देखिए बुक के नाम जो है वो भी आपको याद रखने हैं, थ्योरी का जो नाम है वह याद रखना है, थ्योरी किसने दी है यह याद रखना है, और इसके अलावा किस पर प्रयोग किया गया है, ये चार बातें तो आपको याद ही रखनी होंगी। क्लार्क हल जो है उन्होंने बिहेवियर सिस्टम बुक में मानव अधिगम के व्यवहार के स्पष्टीकरण के लिए 17 अभिग्रहित और 13 प्रमेय उपयोग किया है। इनका जो प्रयोग था वो चूहे पर था। इसके अलावा एक और व्यवहारवादी रहे जिन्होंने चूहे पर प्रयोग किया था और उनका नाम था स्किनर। स्किनर ने चूहे और कबूतर दोनों पर ही प्रयोग किया था। तो ये भी याद रखना है कि क्लार्क ए हल जिन्होंने केवल चूहे पर प्रयोग किया। वहीं स्किनर की जो थ्योरी थी वह बल देते हैं पुनर्बलन और अनुकरण, इन दोनों पर, जबकि जो क्लार्क ए हल हैं वो केवल पुनर्बलन पर बल देते हैं। वो कहते हैं सीखने के लिए केवल पुनर्बलन आवश्यक है, अनुकरण की कोई आवश्यकता नहीं है। और वहीं अनुकरण की जो बात है, केवल अनुकरण की बात करते हैं बंडुरा, जो कि हम पिछली थ्योरी में देख चुके हैं। तो ये कुछ कीवर्ड होते हैं जिनको आपको याद ही रखना होगा कि केवल पुनर्बलन की बात करते हैं क्लार्क एल हल, केवल अनुकरण की बात करते हैं बंडुरा, और पुनर्बलन और अनुकरण इन दोनों की ही बात करते हैं स्किनर। हल की मान्यताएं जीव की जैविक संरचना पर आधारित होती है। क्लार्क ए हल का मानना है कि सीखने का आधार जो है वह जीव की जैविक संरचना पर आधारित तो होता है। जीव की जो जैविक संरचना होती है वही उसके सीखने का आधार होता है, उसी तरीके से वो सीख सकता है। और सीखने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है आवश्यकता यानी नीड। आवश्यकता की पूर्ति जब ही हो सकती है जब आवश्यकता हो, यानी बिना आवश्यकता के कोई भी कार्य जो है वह नहीं किया जा सकता है और ना ही सीखा जा सकता है।
तो सीखने का आधार बताते हैं क्लार्क ए हल की नीड होती है और नीड यानी कि आवश्यकता, और उसके बाद उस आवश्यकता की पूर्ति करता है ड्राइव, अंतर्नोद या चालक। ठीक है, तो सीखने का आधार क्या है? नीड यानी वो आवश्यकता होती है। जैसे पानी की कमी यदि है, यानी पानी प्यास लगी है तो आवश्यकता है पानी की, तो ये सीखने का आधार क्या है कि पानी की कमी यानी कि नीड है वो, और उसकी पूर्ति जब भी हो सकती है जब हमें हमारी प्यास जो है वो खत्म हो जाए, तो वहां पर प्यास जो है वह चालक या अंतर्नोद का कार्य करती है। और इसके बाद जो है वो रीइंफोर्समेंट मिलता है, व्यक्ति को पुनर्बलन मिलता है, जिससे कि उसकी आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है। वहीं पर क्लार्क ए हल जो है वो कहते हैं कि जो रीइंफोर्समेंट है, पुनर्बलन है, वो दो टाइप का होता है। कौन कौन सा होता है जिससे कि पुनर्बलन मिलता है और व्यक्ति की आवश्यकता की पूर्ति होती है। फर्स्ट है प्राथमिक पुनर्बलन, जो कि व्यक्ति की जैविक आवश्यकता की पूर्ति करती है, जैसे कि भोजन, पानी, ये सभी जो जैविक आवश्यकता होती है ये प्राथमिक पुनर्बलन है। जबकि जो द्वितीय यानी सेकेंडरी पुनर्बलन जो होता है वो मनोवैज्ञानिक आवश्यकताओं की पूर्ति करता है, जैसे कि मान सम्मान है, ये सभी क्या है, प्रेम हो गया, ये सभी सेकेंडरी पुनर्बलन होता है। और ये सभी जो है वह पुनर्बलन व्यक्ति के जो भी सीखने की पूर्ति करता है। ठीक है, सीखना यानी उसकी जो भी आवश्यकता होती है, नीड होती है, उसकी पूर्ति हो जाती है, तो उसके बाद वह सीखने का आधार पर दोबारा चला जाता है, फिर उसे किसी चीज के नीड की आवश्यकता होती है तो उसके बाद वह चालक जो है उसका कार्य करता है सीखने की पूर्ति के लिए, उसे फिर पुनर्बलन मिलता है और उसकी आवश्यकता की पूर्ति हो जाती है। इस तरीके से यह कार्य करता है। यानी सीखने के आधार के लिए सबसे ज्यादा जरूरी है नीड यानी कि आवश्यकता, और उसके बीच में आवश्यकता की पूर्ति के बीच में आता है पुनर्बलन। इसीलिए पुनर्बलन जो है वो बहुत जरूरी, बहुत आवश्यक जो है वो मानते हैं कौन, क्लार्क ए हल। उसके बाद है क्लार्क ए हल का जो प्रयोग है वो चूहे पर किया गया था, जिसमें उन्होंने क्या किया था, चलिए इसे देखते हैं। एक बॉक्स के अंदर एक दिशा में भोजन और एक दिशा में चूहा, और भोजन तक पहुंचने के बीच करंट लगा हुआ था। मान लीजिए एक बॉक्स था, उसके एक साइड में एक दिशा में उन्होंने भोजन को रख दिया और एक साइड में चूहे को छोड़ दिया और बीच में उन्होंने करंट लगा दिया, यानी कि चूहे का भोजन तक पहुंचने के लिए बीच में करंट जो है उसका सामना उसे करना पड़ता था। लेकिन हल ने क्या किया, सबसे पहले घंटी बजाई, उसके बाद कुछ क्षण बाद यानी तुरंत बाद उन्होंने करंट लगाया, करंट नहीं लगाया। उन्होंने क्या किया कि चूहा जो है वो भोजन तक पहुंच सके उसके लिए उन्होंने बीच में घंटी तो बजाई, लेकिन वो कुछ समय बाद, एक लंबे समय के बाद चूहे ने सीख लिया कि घंटी बजने के कुछ क्षण बाद करंट लगता है तो मुझे अपना भोजन जो है वह करंट लगने से पहले ही प्राप्त कर लेना है। तो कुछ समय बाद वह सीख जाता है और वह पहले ही करंट लगने से पहले ही कूद जाता है और अपना भोजन प्राप्त कर लेता है, क्योंकि उसकी आवश्यकता जो थी वो क्या थी, भोजन थी। और घंटी जो था वह उसके पुनर्बलन का कार्य कर रहा था, क्योंकि वह घंटी के बजने से पहले ही भोजन प्राप्त कर लेता है। उसे समझ में आ जाता है कि घंटी जो है वो कुछ क्षण बाद जो है वो बजेगी और करंट लगेगा, उससे पहले ही उसे अपना कार्य जो है वो पूरा कर लेना है। हल ने थॉर्नडाइक के एसआर सूत्र को मान्यता नहीं दी, बल्कि हल ने ऐसी अवधारणा सामने रखी जिसमें उद्दीपक अनुक्रिया के अतिरिक्त प्राणी विशेष के अंदर रुचि, आवश्यकता, पुनर्बलन प्रदान करने वाले होते हैं। इसीलिए हल ने इसे एस ओ आर सिद्धांत कहा, स्टिमुलस ऑर्गेनिज्मिक रिस्पॉन्स। तो जो थॉर्नडाइक जो थे वो केवल उद्दीपक और अनुक्रिया इस पर ही विश्वास रखते थे, जबकि हल कहते हैं कि इनके बीच में व्यक्ति की रुचि भी होती है, नीड भी होती है और रीइंफोर्समेंट, ये सभी भी होते हैं जो व्यक्ति की आवश्यकता की पूर्ति करते हैं, जिसे यह इन्होंने जैविक अनुकूलन भी कहा। ठीक है, तो इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्लार्क एल हल ने अपने सिद्धांत को एस ओ आर सिद्धांत का, जिसे अन्य किस नाम से भी जाना जाता है, तो वहां आंसर होगा जैविक अनुकूलन। नेक्स्ट वीडियो में हम नेक्स्ट थ्योरी करेंगे। अब आपकी एक या दो थ्योरीज हैं, उसके बाद आपका अधिगम का जो, अ, सिद्धांत है वो सभी थ्योरी जो है वो आपकी पूरी हो जाएंगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.